अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कतर में रहते हो और कतर के अहम तरीन खबरों से वाकिफ़ रहना चाहते हो तो वीडियो को पूरा देखिए। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो साथियों, आज की वीडियो में काफ़ी मैं इंपॉर्टेंट बातें आपको मैं बताने वाला हूं। बहुत से भाइयों का एक मेरे पास एक सवाल होता है और कल के दिन दोस्तों एक एक भाई ने तीन से चार बार मेरे वीडियो पे कमेंट किया था, भाई बताइए यदि मेरा मैं मैं कतर जाने वाला था, मेरा वीज़ा भी आ गया था, पर कोविड नाइन्टीन आने के बाद मेरा वीज़ा वीज़ा जो इशू हुआ था उसके कारण मैं कोविड नाइन्टीन के बाद मैं वहाँ पर नहीं जा पाया। और बहुत से भाइयों का ये भी सवाल रहता है, भाई इतना ज़्यादा लेट हो गया कि मेरा वीज़ा जो है वो एक्सपायर कर गया है, तो मैं कैसे जाऊँ, मैं क्या करूँ, क्या तरीका है। इस तरह का दोस्तों कमेंट मेरे पास बहुत ही ज़्यादा आता है। उसमें से दोस्तों वीडियो जो भी आप लोग देख रहे होंगे तो उनमें से बहुत से आप लोग भी होंगे ये जो कमेंट करते होगे और पूछते होगे मुझसे, पर दोस्तों मैं सभी का कमेंट का रिप्लाई मैं नहीं दे पाता हूँ। उसके लिए बहुत से भाई लोग मुझसे नाराज़ भी हो जाते हैं कि आप लोग आप मेरे कमेंट का जवाब ही नहीं देते हो। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, बहुत सारा कमेंट आता है तो मैं सभी का कमेंट का रिप्लाई नहीं दे पाता हूँ, उसके मैं उसको मैं अपने दिल से माफ़ी मांगता हूँ दोस्तों, उसके लिए आप बुरा मत माना कीजिए। पर मैं कोशिश करता हूँ हमेशा आपको वीडियो ही बना के आपको पूरी डिटेल में दे दूँ, तो इसलिए मैं बोलता हूँ मेरे हर एक वीडियो के देखिए, मेरे हर एक वीडियो में काफ़ी जानकारी वाली वीडियो होती है। तो दोस्तों कल कल मैंने एक एक अपने साथी से कांटेक्ट किया तो उन्होंने बताया है कि यदि आपका यदि आपको कोरोना से पहले यदि आपने वीज़ा के लिए अप्लाई किया था, यदि आपका वीज़ा इशू हो गया था और और कोविड नाइन्टीन के कारण यदि आप कतर नहीं जा पाए तो आपको करना क्या होगा। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको आपको अपने वीज़ा को रिन्यू कराना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, आप अपने कपिन के कंपनी जो उसके कफील को आप कांटेक्ट कीजिए, उनसे बातचीत कीजिए और सबसे पहले आपको अपने अपने वीज़ा को रिन्यू कराइए। दोस्तों वीज़ा रिन्यू कराना तो एम आई के जो सर्विस है उसमें आप जाइए, एम आई का उस सर्विस से जाने के बाद दोस्तों उसमें रिन्यू का ऑप्शन होता है, तो उसके लिए आपको दो सौ कतरी रियाल आपको पेमेंट करना पड़ेगा। दो सौ कतरी रियाल पेमेंट करने के बाद दोस्तों आपका जो वीज़ा होगा वह रिन्यू हो जाएगा। वीज़ा रिन्यू होने के बाद दोस्तों फिर आपको री एंट्री परमिट का आप लोग अप्लाई करना पड़ेगा। री एंट्री परमिट जब आपका री एंट्री परमिट आपका जैसे ही आ जाएगा, आपको कतर का वीज़ा आपको इशू हो जाएगा, कतर जा पाओगे। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा जो वीज़ा जो फीस है दो सौ कतरी रियाल का जो वीज़ा को जो आप इशू करवाओगे उसके लिए दोस्तों अब वो तो दो सौ कतरी रियाल आपको देना ही पड़ेगा, वो आपको छः महीना इसका वैलिडिटी रहेगी। तो साथियों एम आई के सर्विस पे जाइए, अपने कप, आपके कंपनी के कफील से कांटेक्ट कीजिए, उनसे बात कीजिए, आप अपने वीज़ा को रिन्यू कराइए। दोस्तों अब आप जा सकोगे, इसमें कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी, बस अपने वीज़ा को रिन्यू कराइए, री एंट्री परमिट को इशू करवाइए। उसके बाद दोस्तों आप कतर आराम से बहुत ही ईजी तरीके से जैसा लोग पहले जाते थे वैसा आप जा सकोगे, पर पहले आपको वीज़ा को रिन्यू कराना पड़ेगा, री एंट्री परमिट इशू करवाना पड़ेगा, उसके बाद ही आप जा पाओगे। और आपको बताना चाहूँगा री एंट्री परमिट इशू कराने के लिए दोस्तों आपको कतर आईडी आपके पास होना चाहिए, तभी आप करवा करवा पाओगे, बिना कतर आईडी का वीज़ा इशू नहीं होता है। तो दोस्तों ये पूरी डिटेल थी, बहुत से भाई लोग मुझसे बार बार पूछ रहे थे, इसके बारे में वीडियो बनाने के लिए बोल रहे थे, तो मैं कोशिश कर रहा था वीडियो बनाने का। तो दोस्तों वीडियो मैं बना बना दिया हूँ, तो आपको जवाब मिल गया होगा बहुत से भाइयों को। तो आशा करता हूँ वीडियो पसंद जरूर आई होगी। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक कर दे, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हुए हो सके। तो मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो को, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।